दोस्तों यहाँ पर कुछ student का record रखे गया है जिसमें student का नाम और उनके numbers और उनके number के हिसाब से एक interesting graph भी create किया गया है यह मैंने कैसे create किया है इस वीडियो में बताने वाले हैं वीडियो अच्छा लगे तो like और share जरूर कर देजएगा तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले graph को delete कर देते हैं और फिर type करते हैं इसको to rate open bracket और यहाँ पर double quotes में vertical state line की को press करते हैं और फिर comma देते हैं और फिर यहाँ पर number को slack कर लेते हैं और bracket से बन कर देते हैं इंटर की press कर देते हैं और फिर sale को वापस slack करके और यहाँ पर stencil font को slack कर लेते हैं उसके बाद फिर से वापस इसको edit करके और फिर 5 से divide कर देते हैं numbers को और फिर यहां से track कर देते हैं तो इस तरीके से आप देखेंगे कि OBT mark का एक graph create हो गया